प्रफुर्ट रहने वाले महापापमा और महान पाप भी करवा लेती हैं विद्धि एनम इह वहरिनम इस विश्य में है अर्जुन तु इस काम काम को ही मुख्य समझ भोग विलाशों को ही मुख्य समझ संसार को भोगनी की प्रवर्ति भोगतारम यगित अफ्साम सर्वलोंक महेश्वरम यह अनंत ब्रम्मांडों के भोगता एक मात्र स्रीकृष्ण ह भोगतारम यगित अफ्साम सर्वलोंक महेश्वरम स्रुदम सर्वोटा नाम ग्यात्वा माम शांति मृच्छति कि नहीं हम भगवान की शरण में रहकर के बगवान के चरणों में रहकर के हम सभी प्रकार आनंदित हो सकते हैं भगवान से अलग हो करके तो हम संसार की भोग नाव में उत्रेंगे फिर काम क्रोध मद मोह नात नरक के पंथ फिर ये नरक में ले जाने वाले इसे दोते हैं जितने भोग विलाश हैं इसलिए भगवान स्री कृष्ण कहते हैं एसाम तुन्त गतम पापम जनानाम पूर्ण कर्म नाम पायस एक्टिविटीज करते-करते करते-करते परोपकार करते-करते जिनके पाप नश्ट हो गए हैं पूरी तरह से पापों का फलाना बंद हो गया है ऐसे व्यक्ति मेरी शरण माते और मुझे ऐसे व्यक्ति द्वंदों से मुक्तों पाते हैं इच्छा द्वेस जैसे द्वंद से मुक्तों पाते हैं उनके इर्दे में इच्छा की जगे मेरी सेवा और द्वेश की जगा मेरा प्रेम उनके इर्दे में भर जाता है तेसाम द्वंद में निर्मुकता ऐसी व्यक्ति जिनके पाप पापों का फलाता बंद हो गया है यहीं पाप पूंद का जल गये हैं ऐसे ही व्यक्ति द्वंद से परे होते हैं ते द्वंद मोगों निर्मुकता और यह द्वंद इच्छा द्वेश से जो परे हो गये है ब्रजनत इमाम द्रड़ वरता तो फिर व्यक्ति मुझे द्रड व्रत द्रड संकल्प ले करके कि बहुत हो गया बार बार इस संसार का भोग किया है इस बार नहीं करूंगा बहुत जनम बिचुडे थे माधो ये जनम तुमारे लेखे बहुत जनम बिचुडे थे माधो हे माधो बहुत जनमों से हम आपसे दूर रहें आपको भूल गए इस संसार में पाप को अपना लिया है विसे भोगों को अपना लिया बैमनुश्यता को धारन कर लिया अभी इस जनम में हम आपकी शर्ण मा आना चाहते हैं ऐसा व्यक्ति मेरी शर्ण लेता है और द्रग द्रत ले करके मेरा भजन करता है मुझे पानी की मेरे धाम में आने की कौशिश करता है इस संसार के जनम मरन जराव्यादी से छूटने के लिए प्रियत्न करता है और छूट जाता है ते दुन्द मोगो निर्मुता दुए ये बहुए हैं मुझे प्राप्त करता है जो द्रडवरत ले करके मेरा भजन करता है ये भगवान कह रहे हैं है है कि ए वी मेरे अधिल कार्मति जनानाम पुर्ण कर्मनाम ते द्वंद मोह निर्मुकता भजन ते माम ध्रडवरता ऐसे लोग मेरा भजन करते हैं जरामरण मोक्षाय मामा सृत्तियत अंतिये ते ब्रह्मुतद विदो कृष्णम अध्यात्मं कर्म चाखिलं तुर्ण भगवानी कहां कि ऐसी व्यक्ति मेरे आश्रम में रहकर के मेरी शर्ण में रहकर के जनम जरामरण मोक्षाय मामा सृत्तियत अंतिये जरा आयनी बुड़ापा मरण यानी मृत्यों इनसे मुक्त होने के लिए मेरे आश्रम में आते हैं मेरी शर्ण में आते हैं और यतनती प्रियत्न करते हैं मुझे प्रसंद करने का मुझे रिजाने के लिए मेरी सेवा करके मुझे पुष्प अरपन करके मेरा भजन करके मेरा कीरतन करके मेरा नाम का जब करके नाचते हैं मेरे मंदिरों की मूर्तियों के सामनी मेरा ने गुम्रू बांद लिये थे भगवान को रिजाने के लिए गुम्रू खरीद लिये थे चित्तवडगर उदैपुर के बाजार में से बांद लिये पाओं में नाचती थी राजकुमारी थी पत्रानी थी चित्तवडगर की राजकुमारी थी उदैपुर की पत्रानी थी पाओं में गुम्रू बांद लिये थे वो स्री कृष्ण को रिजाने के लिए नाचती थी गाती थी नाचती थी पागलों की तरह रोती थी जैसे सब लुट गया सब छुट गया कब मिलेंगी मुझे मेरे माधव मेरो तो गिरदर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पति सोई चान गई कुल की कानी कहा करेगो कोई संतन धिंग बैट बैट लोक लाज खोई अस्वन जल सीच सीच भक्ति बेल वोई अब तो बेल फैल गई आनंद फलोई दासी मीरा लाल गिरदर तारोग वोई अब तो प्रमुट मुझे अपना लो अपनी दुलन की तरह आजाओ भर्दो मेरी मान में सिंदूर मेरा बाए ने बांद ली ते गुमरू तग गुमरू बांद मीरा नाचीरे लोग कहें मीरा भईर बावरी सास कहें कुल नासीरे पग गुमरू बांद मीरा नाचीरे विशका प्याला राना ने भेजा पी गई मीरा हासीरे भवान के प्रेम में जो पागल होते हैं उनके लिए विश क्या करेगा समाज का अपमान क्या करेगा उनको मान समान की परवा नहीं रहती बिस्पान भी कर जाते हैं कौन संत है जिसने संसार का बिस्पान नहीं किया संसार में उनके उपर पत्थर पैंके उनको जहर दिया उनको मारा कतल किया फासी दी जीसस को फासी मंसूर के हाथ पाउं काटे फासी पलटका दिया सुक्रात को जहर पिला दिया मीरा को जहर पिला दिया बुद्ध भगवान को मारने की चेश्टा की गुरुनानाग देवजी के उपर भी चत्तान खिसका दी मारने के लिए उन्होंने अपनी एक उंगली के इशारे से वो चत्तान को रोका शक्तिवान थे शक्तिवान है क्योंकि भगवान के ही जो स्वरूप है वो शक्तिवान है जो पवित्र परंपवित्र है वो शक्तिवान है पवित्रता में शक्ति होती है जरा अमरन मूक शाय तो यह जहर सब को पीना पड़ता है और संसार के पास है क्या जहर ही तो है जिसके पास जो होगा वो ही तो पिलाएगा अमरित तो मिलता है महापुर्षों के पास शुद्ध भक्तों के पास संसार के पास कहा मिलेगा संसार के पास मिलेंगी बीडी सिग्रेट शराब गांजा भान तंबाकु मांस मटन बीफ बलड जुवा ताश के पत्ते और चम्रे का व्यापाहर यह सब जहर है तो संसार देगा क्या इच्छा द्वेस वो अपने को राजा गोसित करने के लिए बड़ा गोसित करने के लिए वो भगवान के भी सामने तल्वान लेके आ जाएगा रावन राम के सामने आ गया इरणा कश्यको भी आ गया भगवान को तल्वार लेकर के खड़क ले लिया आत्मे खड़क निकाल लिया जैसे नर्सिंग भगवान प्रगट रही लिए लिए भगवान के आगे उसकी खड़क क्या करेगी लिंक्स करेंगे क्या इस विचारे करेंगे क्या संसार वाले इनके पास जहरी तो है तो जहरी फिलाएंगे तो संतों को मारेंगे गाली देंगे जूटे लांचन लगाएंगे काला मुह कर देंगे गदे पर निकाल देंगे बिटागे क्यों संत अमरित पिलाना चाहता है अमरित इनको भाता नहीं जैसे गदे को कोई घी पिलाए और गदा गया गया क्या करते हो मेरी गर्दन के तोड रहे हो ऐसा ही हाल है तो फिर गदा दुलत्ती मारेगा नकारेगा अम्रित पीने से लेकिन भगवान कहते हैं कि जो मेरे आश्रह में रह करके भगवान का आश्रह यह नहीं भगवान की शर्ण भगवान की शर्ण तभी मानी गई है जब कोई व्यक्ति भगवान की किसी शुद्ध भगत के चल्णों में जाके मात अटे के प्रणाम करे गुरू रूप से स्विकार करे तो भगवान की शर्ण मानी जाती है भगवान की शर्ण डारेक्ट नहीं मिलती है शास्त्रों में मना किया है भगवान की किसी शुद्ध भक्त की शर्ण में जाने से ही भगवान की शर्ण मिलती है डारेक्ट अपर्च नहीं होती है इसलिए भगवान स्वेम गुरू बनाने की सिक्षा देते हैं गुरू बनाएं कर्शन बल्राम संदीप नी मुनी के आश्रम में गए शिक्षा लेने बेशक उन्होंने चौसट दिन में चौसट कलाएं प्राप्त करी उनके पास तो कलाओं का बंडार पहले से ही है उनको जरुत नहीं लिए शिक्षा देने के लिए समाज हुए चौसट दिन में चौसट कला कोई प्राप्त कर सकता है ये भी इशारा किया बगवान ने बगवान ने इस दरगाम पर जब थे प्रगट हुए तो सभी ऐसी लेलाएं की जो सभी नर और देवताओं से और दानवां से ब्रह्माजी से सबसे एक-एक हाथ उपर थी उससे वो चाहें तो हज्जारों में उपर कर दें नहीं एक हाथ उपर समझाने के लिए कि मैं भी तुम जैसा ही हूं लिए देखो मैं भी तो गुरू बना रहा हूं चाहे चौसट दिन के लिए हैं सही चौसट कलाओं के लिए सही राम के भी गुरू थे गुरू बिन गति नहीं होती गुरू बिन ग्यान नहीं मिलता गुरू बिन एंकर कौन काटेगा तुम्हारा कोई कहता है स्रीडी के साहिबावा मेरे गुरू जी है मैं कहता हूं तुम अभी 40 वर्ष के हो स्रीडी के साहिबावा को 100 वर्ष से उपर ह हो ये वो तुम्हारे गुरू का पनहें लो महाराज हमने गुरु मान रखा है अच्च को अच्छा चलो ठीक गुरु गुरुँ मान रखा है तो कुछ अ एक पवित्र भख्त होता है बगवान का तो उसकी पवित्र था तुम्हें भी तो तुम्हारे उपर भी तो उतरनी चाहिए तुम तो शराफ पी रहे हो, मांस खा रहे हो, जूट बोल रहे हो, बेहिमानी कर रहे हो, चोरी कर रहे हो, दुनिया को सता रहे हो, तुम कैसे उनके शिष्ष होगे? शिष्ष का धर्म है, क्यों बगवान की शर्ण में रहे हो, अपने गुरू के इंस्ट्रक्शन का पालन करें, पवित्रता को अपनाए, गंदगी को साफ करें, धर्म को अपनाए, अधर्म को नश्ट करें, तो लोगों ने ऐसे धार ना कर रखिये, कि हम तो मानते हैं स्रीडी के साहिवावाग, कोई बलता हम जलाराम बापू को मानते हैं, तो जलाराम बापू तो अभी नहीं है, तो कोई बलता हम गुरू, जगत गुरू, स्री कृष्ण जी जगत गुरू हमाराज, उनकी चरणों में, तो फिर स्री कृष्ण भगवाण ने गीता बोली है, अपने शिश्य के लिए, तो शिश्य बनो, अर्जुन की तरह, तो भगवाण स्री कृष्ण की मेरे आश्रे में रह करके, जो जरा मरन से छुटकारा पाना चाहता है, उसे मेरे आश्रे में रहना चाहिए, मेरी शर्ण में रहना चाहिए, मेरी शर्ण में रहना चाहिए, मेरी शर्ण में रहना चाहिए, मेरी सेवा करनी चाहिए, मेरा कहा मानना चाहिए, मुझसे प्रेम करना चाहिए मेरे चरण इस परस करने चाहिए मेरे पर डिपेंड रहना चाहिए जो कुछ मांगना है मुझसे मांगे कुछ निवेदन करना है मुझसे करें मावाश रित्ति यतंति है जरा मरण मुक्षाए जरा मरण से मुक्त होने के लिए कि बार बार जनम बार बार मरण इससे मुक्ष प्राप्त करने के लिए छुटकारा पाने के लिए बहुगाएं स्रीकृष्ण कह रहे हैं कि मेरी शर्ण में रहकर के यतन करना चाहिए मेरी शर्ण में रहकर के ये जरा और मरण से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए यानि मेरे भजन करनी चाहिए मेरे सेवा करनी चाहिए मेरा नाम जिप करना चाहिए मेरा कीर्थन करना चाहिए ध्यान करना चाहिए किई तन करना चाहिए नाचना चाहिए यह करोह शी यह द horrणा अर्जुन जो तू कुछ खाता है करता है देता है तपता है उसमेरे लिए कर तेरी सारी दिंचरिया मेरे लिए होनी चाहिए मुझे प्रस्ण करने के लिए कर यद करो सी यद असना से यद जो सी कुछ आउति देता है स्वा मेरे मेरे लिए कर वासुदेव यग कर लोग देवताओं के मन तो चारण करते हैं आउतियां देते हैं इंदर देवाए इन्नमा स्वाह और फिर प्रात्रा करते हैं हमको महल दो गोडा दो नौकर दो रानी दो सुख दो सुविदा दो अपसराएं दो सारी अपसराओं के लेके बैठे हमें तो अपसरा दो इंदर है मन तुमारा इस शरीर में हमारा जो मन है यह इंदर है यह इंदर के यह चारों तरफ हजार नगन अपसराएं खड़ी होती हैं कि विचारों में सथे शपनोंगा так सरे के मनमे सारा सन्सार समाई समाया है इड़ी व 우리가 बनना चाहता मन ही चादा है कि मनी फ्रेश करता है मने मनुश्यादा करंबंद मोक्षिय यह मन यह तो है मनुश्यों के अंदर जिससे मनुश्य बनाए यह मन ही तो है जो बंदन का कारण है यह चाहे तो जेल में ले जाए बेड़ें में डाल दे यह चाहे तो नरक में ले जाए यह चाहे तो अपसराओं से मिला दे ख्वाबों में ही सही हकीकत में मिला दे और यह चाहे तो परमीश्वर से मिला दे यह मोक्ष्या कारण भी बन जाता है मन मनेव मनुष्या नाम कर्म बंध मोक्ष्या यह कर्मों के बंदन में डालता है तो मन से सावदान रहना मन की गती समझना कि यह कहा कौन सी चाल चल रहा है किस मारक पर जा रहा है तो वगान सरी कृष्ण कहते हैं कि यह मन संसार में भटकेगा तुमारे बश में नहीं होगा जब तक तुम मेरी शर्ण में इसको नहीं लगा दोगे मेरी सेवा में इसको नहीं लगा दोगे मेरे नाम जप में इसको नहीं लगा दोगे मेरे कीरतन में इसको नहीं लगा दो और तुम्हारा मित्र बन जाएगा। तुम्हारा कल्यान चाहने वाला बन जाएगा। जरा मरण मोक्षा है। तब तुम्हें जरा बुड़ापा और मरण यानी मिर्त्यू से छुटकारा प्रात कर सकते हो। और कोई मार्ण नहीं बतलाया भगवान नहीं होता कोई मार्ण यहां बोलते नहीं बोला। जरा मरण मोक्षा है। मामा सर्थ्य तंति यह जो मेरी शवर में रह करके जनम मरण से छुटकारा पाने का प्रियत्न करते हैं। ते ब्रह्म तद्विदु वोई ब्रह्म को पैचानते हैं। ब्रह्म क्या है भगवान क्या है परमात्मा क्या है आत्मा क्या है। और वो यह जानते हैं मुझ परमेश्वर को मेरी आत्मा को मेरी सुप्रीम सौल को मुझ परम्राम्मन को परमात्मा को ते ब्रहम्त अज्मिदु कृस्णम अध्यात्म वोग जानते हैं आत्मा के विशेमिन वोग जानते हैं करम के क्षेत्र को करम फिल्ड को वो जानते हैं अध्यात पुक्षेत्र को आत्मा के फिल्ड को चाखिलम और पूर्ण जो इस्तार है भगवान का उसके बिसे में उनको ही जानकारी है जो मेरी शर्ण में रहके इस जरामरण से मुक्त होने का प्रियास करते हैं यानि मेरी भक्ति करते हैं जरामरण मोक्षायो मामा सुर्टियतंतिये ते ब्रहमत तद्विदु कृस्नम अध्यात्म कर्म चाखिलम अध्यात्म क्या है आपकी आत्मा ही अध्यात्म है यहाँ पर अध्यात्मा को कहा है यह इटर्नल है full of bliss है आनंद मई है हमेशा के लिए अब ये जो है आत्मा आत्मा अजर अमर अविनाशी है आनंद मई है ग्यान मई है आप सब हे आत्म देव आप सूरिय के समान तेजस्वी है लेकिन ये छे शक्तरों ने छे विकारों ने और बारे खजानों ने घेर करके ये घेर करके बैठ गए आपको आपके उपर बादल की तरह चागे काली बादल मन रहा गए अब ये सूरिय तो लुपत हो गया दिखाई नहीं पड़ता और दिखाई पड़ते हैं काले बादल दिखाई पड़ते हैं शरीर कि मैं ये शरीर हूँ मैं ताकतवर हूँ मैं रूर्वान हूँ मेरे शरीर हैं मेरे बच्चे हैं मेरे पत्नी हैं मेरे परिवार जन हैं मेरे रिष्टेदार हैं मेरे वोट देने वाले समर्थक हैं ये शरीर दिखाई देते हैं अश्टा वक्र महाराज ने जनक रिष्षी को फटका रहा था जनक रिष्षी बड़े-बड़े बिद्वानों से ब्राह्मनों से सत्संग करवा रहे थे अपनी महल में तर्व की तर्व शास्त्रार्थ चल रहा था बिद्वानों जो स्कोलर्स हैं जिनको जो किताबी कीड़े हैं जिनको शास्त्र का तोता रटंत का ज्यान है अनुभव नहीं जब यह सत्संग में अश्टावक्र पदारे तो यह सारे विद्वान ब्रह्मन हस पड़े पंडित पांडित जिनको पंडित कोई जिनोंने धन समझा है रहस पड़े अश्टावक्र जी को देख करके अश्टावक्र उनका नाम ही अश्टावक्र है उनका शरीर आठ जगे से टेड़ा मेड़ा था उनके पीछे भी शाप लग गया उनकी पिताजी का उनके पिताजी ब्रह्मन थे करम कांडि ब्रह्मन जोतिस विद्यावाले शनी नवग्रह के जाप करवाने वाले करम कांडि ब्रह्मन अश्टावक्र जब पेट में थे मा के पेट में सात्वे मैने में जब बच्चा पहुंसता है तो कोई सिख्षा देने की पद्धिती चली आई है आज भी है कल भी थी जैसे नारद मुनी ने भक्त प्रलाद जब गर्व में थे कयादु माता के तब नारद मुनी ने उपदेश किये थे कयादु को और वो सारे उपदेश बालक भक्त ने सुन लिये थे आज्यात्म ज्यान बगवत कताईं ठीक वैसे ब्रह्मन कहते हैं पिता अश्टावक्र त टेड़े मेड़े हैं इसलिए नाम अश्टावक्र पड़ गया है उनके पिता जी नहीं इसाप दे दिया कि तु अश्टावक्र नामसे जाना जाएगा तैरे शरीर में आँठ जग़े से बाख होंगी टेड़ा मेड़ा होगा तो मेरे एग में बात नहीं सुनता पिता जी वेचारे मेहनत करते थे बच्चे को तैयार करते थे कि करमकांड द्वान बने तो शिक्षा देते थे करमकांड की लें बालक बड़े चातन्य थे कि इन्होंने सोचा कि जो पिताजी जो शिक्षा मुझे दे रहे हैं इस शिक्षा ते सो संसार में आदमी फस्ता है ये तो सब्वोई इंदर चंदर को मनाने वाली विद्या है बोग विलाशों को चाहने वाली विद्या है ये तो करमकांड कहिए कि ये तो अभिद्या है ये तो संसार में फसाती है कि तुम शनी के जाप करो, इंद्र को आउती दो, चंद्र को आउती दो, वायुदेव को आउती दो, और इसे फिर घोडा गाड़ी मांगो, धन बैबाव मांगो, इस्त्री पुत्र मांगो, यह तो संसार में प्रसाने वाली विद्या है दो कि अर्षाण का सवो सक्राइब बैटा झाल ORfilm का सवो विद्या है